September 1st, 1939 by W H Auden. इस पोएम को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये थोड़ा सा लंबा जाएगा क्योंकि काफ़ी बड़ा सा है, नाइन स्टैंजाज हैं इसमें, और मैं पूरी कोशिश करूंगी कि मैं आपको अच्छे से इसे समझा सकूं। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं। तो थोड़ा सा हम बैकग्राउंड ले लेते हैं। W.H Auden, उन्होंने अपनी आधी ज़िंदगी इंग्लैंड में बिताई थी, लेकिन वो माइग्रेट करके अमेरिका आ गए थे और वो ईयर था 1939 और वो अमेरिका ही में रह रहे थे। तो 1939 में ही फर्स्ट ऑफ सितंबर को वो एक पब में या बार कह लीजिए वहाँ बैठे हुए थे। तभी उन्हें एक न्यूज़ मिलती है कि जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर अटैक कर दिया है। आपको पता है जब ऐसा होता है उसके बाद क्या शुरू हो जाता है, वर्ल्ड वॉर सेकेंड शुरू हो जाता है। जब जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर अटैक किया था वो फर्स्ट ऑफ सितंबर था। तो ठीक इसके एक महीने के बाद W.H Auden ने एक पोएम लिख दी जो आपके सामने है, और ये एटीन्थ अक्टूबर 1939 को पब्लिश हुई थी फर्स्ट टाइम। तो हम फर्स्ट स्टैंजा देखते हैं। I sit in one of the dives on fifty second street, uncertain and afraid as the clever hopes expire of a low dishonest decade. इस लाइन में हम देखते हैं कि हमारे जो पोएट हैं वो एक डाइव में बैठे हुए थे। वो बता रहे हैं कि मैं एक डाइव में बैठा हुआ था। डाइव का मतलब एक पब में, एक बार में वो बैठे हुए थे। और वो कहाँ पे था? वो Fifty-second Street में था। ये एक पता है, एक एड्रेस है न्यूयॉर्क के एक जगह का। तो वो वहाँ पे बैठे हुए थे। तो क्या हुआ ना कि अचानक उन्हें न्यूज़ मिलती है। किस चीज़ की न्यूज़? कि जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर अटैक कर दिया है। वो काफ़ी घबरा जाते हैं, उन्हें नहीं पता, वो अनसर्टेन है कि पता नहीं अब होगा क्या, अब क्या होने वाला है आगे, उन्हें कुछ भी नहीं सूझ रहा है। वो आगे कहते हैं as the clever hopes expire. Clever hopes expire का मतलब है कि आपको पता होगा जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था तो आपको याद होगा वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के बाद एक ट्रीटी साइन हुई थी, ट्रीटी ऑफ वर्साइल, और उसी ट्रीटी में जर्मनी के ऊपर सारे इल्ज़ाम लगाए गए थे कि ये सारा वॉर जो हुआ है वर्ल्ड वॉर फर्स्ट उसकी वजह से हुआ है। तो जिन्होंने जर्मनी के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया था ना, उन्हें लगा था कि ऐसा करने से ना जर्मनी शांत बैठेगा, कुछ भी नहीं करेगा, यानी अब वो कुछ भी बौखलाएगा नहीं। उन्हें लगा था कि अब कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये एक डिकेड था, डिसऑनेस्ट डिकेड था। लो डिसऑनेस्ट डिकेड का मतलब है कि वो जो टाइम था, वॉर हुआ था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ कि जो भी कंट्रीज़ इस वॉर में इन्वॉल्व थी उन्हें नुकसान हुआ था, लोगों की जानें गई थी और ग्रेट डिप्रेशन आया था, यानी कि लोग अपने ही जीवन के परेशानियों में उलझे हुए थे, वो काफ़ी परेशान थे, भुखमरी थी हर जगह, लोग परेशान थे, गरीबी थी, तो इन सब में इन्वॉल्व थे लोग। तो इसके बाद जो भी दूसरे पावर्स थे उन्होंने क्या किया, जर्मनी के ऊपर एक इल्ज़ाम लगा दिया कि ये सारी बात जो हुई है तुम्हारी वजह से हुई है, तो तुम्हें ही कंपनसेट करना पड़ेगा। तो उन्हें लगा था कि उन्होंने ये जो क्लेवर उन्होंने होप किया था, उन्होंने बड़े ही चालाकी से ये ट्रीटी ऑफ वर्साइल को प्लान किया था। उन्हें लगा था कि अब कुछ नहीं होगा, ठीक है, लेकिन ये जो है ना, ये जो उनका होप था, उन्होंने ये जो बनाया था अपने दिमाग में कि अब कुछ नहीं होगा, वो अब एक्सपायर हो चुका है, मतलब ख़त्म हो चुका है। और वो जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर अटैक कर दिया। इससे हमें पता चल रहा है साफ-साफ कि आपने जो ट्रीटी की थी उसके साथ जर्मनी के ऊपर सारा इल्ज़ाम लगा दिया था। आपको लगा था कि जर्मनी अब चुप बैठेगा, लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आगे है waves of anger and fear circulated over the bright and darkened lands of the earth, obsessing our private lives. इसमें है कि देखो ये टाइम कौन सा था, ये टाइम उस वक्त का टाइम था जब बहुत सारा कम्युनिकेशन था। कम्युनिकेशन का मतलब कि रेडियो आ गई थी, तो जो भी न्यूज़ थी यहाँ से वहाँ सर्कुलेट हो रही थी। तो ये जो न्यूज़ था कि जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर अटैक कर दिया है, ये इस मीडिया के माध्यम से काफ़ी तेज़ी से फैल गया। तो इसके वजह से क्या हो गया, बहुत सारे लोगों में गुस्सा था, बहुत सारे लोग डरे हुए थे कि अब क्या होगा। तो ये उजियारा था, ये अटैक से पहले लोग अपने अपने काम में व्यस्त थे, खुश थे, अपना काम कर रहे थे, लेकिन इसकी वजह से क्या हुआ ना कि गुस्सा, डर, ये सब कुछ फैल गया। और ये जो पूरा लैंड था जो कि उजियारे में था, उसे डार्कन कर कर दिया, यानी कि अब अंधेरा जैसे मानो फैल गया हो। आगे है obsessing our private lives. Obsessing our private life का मतलब क्या है, ये न्यूज़ मिलने के बाद क्या हुआ, जो भी लोग थे वहाँ पे उनके दिमाग में बस यही आ गया कि अरे ये क्या हो गया, जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर अटैक कर दिया। ऐसे भी आप देख सकते हो कि आपको कोई न्यूज़ मिलता है तो आप कितने ऑब्सेस हो जाते हो कि अरे भाई ये क्या हो गया। और आपकी प्राइवेट लाइफ जो होती है ना, वो जो शांतिपूर्ण थी, अब वो शांति भंग हो जाती है और आप बस इसी चीज़ को सोचने लगते हो बार बार अपने दिमाग में। आगे है the unmentionable odour of death offends the September night. देखो जर्मनी ने जब पोलैंड के ऊपर अटैक किया था तो वो रात थी, वो टाइम जो था वो सितंबर का नाइट था ना, तो वो एकदम शांतिपूर्ण था, मतलब कुछ भी किसी को नहीं पता था कि ऐसा कुछ होने वाला है, ठीक है, वो शांतिमय था, कुछ भी नहीं होने वाला था। लेकिन, लेकिन क्या हो गया ना, जर्मनी ने अटैक कर दिया, किसी को पता ही नहीं था कि ये क्या है, ये कहाँ से अचानक हो गया, अनमेंशनेबल है, किसी ने मेंशन नहीं किया कि वो अटैक करने वाले हैं और अचानक से अटैक कर दिया। तो ये जो नाइट थी, जो नाइट थी सितंबर की नाइट, जो एकदम शांतिपूर्ण थी, उसकी शांति भंग हो गई। और ये जो अटैक था इससे चारों तरफ क्या है, लोग मर रहे हैं तो बदबू आ रही है किस चीज़ की? मरने की। लोग मर रहे हैं। अनमेंशनेबल ऑर्डर ऑफ डेथ, यानी किसी ने बताया नहीं कि ऐसा कुछ होने वाला है, लेकिन ऐसा हो गया और हो रहा है। Stanza number 2, Accurate scholarship can unearth the whole offence from Luther until now that has driven a culture mad. इन लाइंस में देखिए एक वर्ड है स्कॉलरशिप। स्कॉलरशिप का मतलब छात्रवृत्ति यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। स्कॉलरशिप आपको कब मिलती है? जब आप हायर स्टडीज़ करने जाते हो तब आपको स्कॉलरशिप मिलती है। इसका मतलब है कि आप किसी चीज़ के बारे में डीपली स्टडी कर रहे हो। तो पोइट यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये जो अभी हो रहा है, जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर अटैक किया है, तो इस बात को अगर आप डीपली स्टडी करोगे तो आपको उसके बारे में कुछ पता चलेगा। अनअर्थ का मतलब होता है किसी चीज़ को रिवील करना, तो आपको उस चीज़ के बारे में पता चलेगा कि जर्मनी ने क्यों अटैक किया। इस बारे में आपको ये पता चलेगा कि सारा का सारा इल्ज़ाम जो है वो मार्टिन Luther से शुरू होता है। मार्टिन Luther की गलती है तो मार्टिन Luther से ये सारा का सारा इल्ज़ाम शुरू होता है और उनके बाद जितने भी लोग आए थे उन सब पे इल्ज़ाम डाला जा सकता है, जिसकी वजह से अभी ये जो कल्चर चल रहा है, ये जो युग चल रहा है जिसमें हिटलर जाकर लोगों को मार रहा है, अटैक कर रहा है, ये सारी की सारी गलती मार्टिन Luther से शुरू होती है और उन्हीं की गलती है। अब मार्टिन Luther से क्यों शुरू होती है, मार्टिन Luther के बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड हम जान लेते हैं। मार्टिन Luther जर्मनी के ही थे और वो एक पॉलिटिकल थिंकर या प्रोफेसर हैं, प्रोफेसर थे। तो उनकी जो आखिरी टाइम थी ना, उनकी लाइफ की आखिरी टाइम, तो उस वक्त वो उनके अंदर एक एंटी सेमेटिक भावना आ गई थी। एंटी सेमेटिक का मतलब होता है कि जो ज्यूज़ कम्युनिटी है, यहूदी लोग जो हैं, उनके खिलाफ वो बातें बोल रहे थे। तो ये जो बीज थी जो अभी हिटलर के अंदर आ गई है कि हिटलर ज्यूज़ लोगों को मार रहा है, हिटलर के अंदर ये जो भावना आ गई है, घृणा आ गई है एक कम्युनिटी के खिलाफ, इसका बीज मार्टिन Luther ने ही बोया था और उसी की वजह से अभी ये हो रहा है। आगे है find what occurred at Linz, what huge imago made, a psychopathic god. Linz एक जगह है जहाँ पे हिटलर पैदा हुआ था। इस लाइन में पोइट कहीं भी हिटलर का नाम नहीं ले रहे हैं, लेकिन इनडायरेक्टली वो बोलना चाह रहे हैं कि वो लोगों को कह रहे हैं कि कोई जाओ Linz नाम की जगह पे जहाँ पे हिटलर पैदा हुआ था, वहाँ जाओ और पता चलो कि जब हिटलर बड़ा हो रहा था तो ऐसा क्या हो गया जो उसका दिमाग ख़राब हो गया है और वो एक साइकोपैथ बनकर ऐसी कारनामा कर रहा है। देखो यहाँ पे गॉड लिखा हुआ है, लेकिन गॉड का जो जी है वो स्मॉल लेटर में लिखा हुआ है। इसका मतलब है कि वो गॉड नहीं है। एक साइकोपैथ जो ऐसी बातें कर रहा हो, ऐसी काम कर रहा हो, वो भगवान हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। इसीलिए पोएट ने यहाँ पे जो गॉड है ना वो स्मॉल में लिखा है, जी जो है वो स्मॉल में लिखा है। imago का मतलब होता है कि जैसे कि कोई इंसेक्ट है ना, कोई इंसेक्ट है तो वो इंसेक्ट छोटा सा है, एक लार्वा के फॉर्म में है, तो जब वो बड़ा होता है ना और बड़ा होकर एक एडल्ट बन जाता है तो उसको हम उस फेज़ को कहते हैं imago. ये जो चेंज आ रहा है, छोटे से बड़ा हो गया वो इंसेक्ट, उसको कहते हैं imago. तो पोएट यहाँ पे कह रहे हैं कि हिटलर Linz में रह रहा था तो वो वहीं वहीं से बड़ा हुआ है, तो छोटे से जब वो बड़ा हो रहा था तो ऐसा क्या हो गया उसके साथ कि वो ऐसा बन गया। तो वो कह रहे हैं कि किसी को जाकर इस बारे में पता लगाओ कि क्या हुआ। आगे है, I and the public know what all school children learn, those to whom evil is done do evil in return. देखिए यहाँ पे पोइट कह रहे हैं कि देखो सबको पता है, मुझे भी पता है और जितने भी लोग हैं ना उन सबको पता है कि जिनके साथ बुरा होता है ना तो वो जब बड़े होते हैं ना तो बुरा ही करते हैं। जैसे कि स्कूल चिल्ड्रंस हैं, उनको आप स्कूल में कुछ भी आप सिखाओगे तो आप, वो छोटे बच्चे हैं, उस बच्चे को कुछ सिखाओगे तो वो बड़ा होकर वैसा ही उसके दिमाग में आएगा ना कि वही करना है उसको। तो सबको पता है, बच्चों को भी पता है, सारे पब्लिक को पता है कि किसी के साथ जब बुरा होता है ना तभी वो ऐसा बन जाता है। तो इसीलिए पोइट कह रहे हैं कि कि हिटलर के बारे में जाकर पता लगाओ कि बचपन में उसके साथ हो क्या गया है, ऐसा क्या हो गया कि वो बड़े होकर ऐसी तरह की भावना उसके दिमाग में घुस गई है जिसकी वजह से वो लोगों को मार रहा है, काट रहा है, क्या हो गया है उसको। Stanza नंबर 3 देखते हैं। Exiled Thucydides knew all that a speech can say about democracy and what dictators do. The elderly rubbish they talk to an apathetic grave. तो हम Thucydides कौन थे उनका थोड़ा सा बैकग्राउंड हम जान लेते हैं। Thucydides एक ग्रीक हिस्टोरियन थे, उन्होंने एक किताब लिखी थी। वो असल में एक जनरल थे, एंशिएंट एथेंस था उसमें वो एक जनरल थे। तो वो एक युद्ध हार गए और उस युद्ध में हारने की वजह से ना क्या हुआ ना, उनको पकड़कर जेल में डाल दिया। लेकिन उस जेल में जाने के बाद भी उन्होंने एक किताब लिखी और वो किताब बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गई थी। और उस किताब में उन्होंने बहुत सारे स्पीचेस लिखे थे, बहुत सारे भाषण लिखे थे, जिसमें Democracy के बारे में था, डिक्टेटरशिप के बारे में था कि dictators क्या करते हैं और कैसी बातें करते हैं, वो सब था। तो यहाँ पे इस लाइन में पोइट क्या कह रहे हैं कि Thucydides जो थे, जो कि जेल में बंद थे, उन्होंने जितने भी स्पीचेस लिखी थी उन सारे स्पीचेस में उन्होंने Democracy के बारे में बताया था। तो उन्हें भी पता था कि, कि जो dictators जो होते हैं वो क्या करते हैं और किस तरीके की बातें करते हैं, किस तरीके के रबिश करते हैं, मतलब, अ, बेहुदी बातें करते हैं वो, और ऐसे लोगों के सामने करते हैं जिन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है उन बातों का। Apathetic grave का मतलब होता है कि अपैथेटिक का मतलब तो पहले होता है कि बेपरवाह, जिसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जिसे कुछ समझ में नहीं आता कि ये है क्या, ठीक है। और ग्रेव का यहाँ पे मतलब है कि लोग, तो ऐसे लोग जो कि एक ग्रेव के समान है, यानी कि एक मरे हुए लोग के समान है, जिनको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। तो ऐसे लोगों के सामने ना ये dictators अपनी बोलबाला करते हैं, बहुत ज़्यादा बोलते हैं, अनाप शनाप जो भी बोलना होता है वो सब बोलते हैं। लेकिन इन जो लोग होते हैं ना, ये सारे जो लोग होते हैं जिनके पास वो ये बोलते हैं, उनको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। आगे के लाइन है, Analysed all in his book, the enlightenment driven away, the habit-forming pain, mismanagement and grief, we must suffer them all again. In line में पोइट कह रहे हैं कि Thucydides ने जो बुक लिखी थी उस बुक में उसने बहुत ही अच्छे से ये सारी चीज़ों को एनालाइज किया था, ठीक है, ये सारी चीज़ों को एनालाइज किया था। तो ये बुक कब लिखी गई थी? काफ़ी टाइम पहले लिखी थी, एंशिएंट टाइम में लिखी गई थी, ठीक है। तो एक यूरोप में एक टाइम आया था जिसको कहते हैं एनलाइटमेंट पीरियड। तो इस टाइम में पता है क्या हुआ था? इस टाइम में क्या हुआ था ना कि जितने भी लोग इस पीरियड में आए थे, तो इन सारे लोगों ने पता है क्या किया था? उन लोगों ने ना ये जो, अ, पुरानी सोच के जो लोग थे ना, उन्हें कहा था कि आप अपनी सोच बदलिए। उन्हें कहा था कि आप एक रूढ़िवादी चीज़ें जो हैं वही करते आ रहे हैं, आप रूढ़िवादी हो गए हैं, आप नई चीज़ों को अपना नहीं रहे हो, ठीक है, अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं करना चाह रहे, अगर कोई अच्छी बात कह रहा है तो आप वो जानना नहीं चाहते हो, ठीक है। तो उन्होंने एक पीरियड लाया था जिसको कहते हैं एनलाइटमेंट पीरियड। इस पीरियड में क्या हुआ था ना कि लोग सोचना शुरू किया, लोगों ने अपने अपने व्यूज़ देना स्टार्ट किया था, ठीक है। तो पोइट यहाँ पे कह रहे हैं कि ये जो बुक लिखी गई थी एंशिएंट टाइम में Thucydides के द्वारा, तो इस बुक में जो भी लिखा हुआ था ना, लोग बस शायद ऐसा कुछ ही मान रहे हैं, वो अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं कि हमें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, ये सब आप सोच ही नहीं रहे हो। और ये जो एनलाइटमेंट पीरियड था जिसमें एक, अ, एक बात बोली गई थी कि आप अपना दिमाग इस्तेमाल करो, जो नई सोच है वो लाओ और पुरानी चीज़ों से सीखो, तो ये सारी चीज़ें जो है ना वो धरी की धरी रह गई। लोग जो है ना नई चीज़ें कुछ सीख नहीं रहे हैं, जो पुरानी चीज़ें हैं ना उसको बार-बार दोहरा रहे हैं। लोगों को हैबिट हो गया है कि आप पहले तो दर्द को पैदा करो, आप Mismanagement करो, जो दर्द है उसको और ज़्यादा बढ़ाओ, दुख में रहो और बार बार आप एक ही चीज़ को करते रहो, सफ़र करते रहो उसी में। लोगों को बस अब आदत हो गई। लोग अपना दिमाग ही इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं कि ये जो डिक्टेटर है ये हमसे क्या कह रहा है, ये क्या बकवास कर रहा है, इस बारे में कोई सोच ही नहीं रहा है। वो जो कर रहा है उसे करने दे रहे हैं। यानी कि इशारा सीधा सीधा हिटलर के ऊपर था। अब एक बात बताओ कि एक डिक्टेटर अकेले जाकर थोड़ी ना युद्ध करेगा। हिटलर का बहुत सारे लोगों ने साथ दिया होगा, युद्ध में शामिल हुए होंगे, तभी तो इतना बड़ा युद्ध हुआ। जर्मनी ने जाकर पोलैंड के ऊपर अटैक कर दिया, अकेले तो जाकर वो नहीं कर दिया होगा। तो लोगों ने अपना दिमाग ही इस्तेमाल नहीं किया कि ये ये जो बकवास हमें स्पीच दे रहा है ये सच में ये ऐसा चाहता है कि बस हमें फंसा रहा है युद्ध में, क्योंकि एक बार तो युद्ध कर चुके हो, कितना सह लिए, सभी लोग सह लिए, लेकिन उसके बाद भी तैयार हो कि फिर से युद्ध करेंगे।